नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सबका इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है study with PN Lodha. साथियों, पिछले दो दिनों से कोई क्लासें नहीं आ रही थी, इसका सिर्फ एक ही रीज़न है कि कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम थी, कुछ मोबाइल वगैरह में कुछ प्रॉब्लम आ गई थी क्लास बनाने में। तो बाकी रेगुलर आपको क्लासें मिलेगी। पटवारी भर्ती के लिए विशेष तौर पे ये टेस्ट है और किसी भी अन्य प्रतियोगी परीक्षा के लिए जिसमें हिंदी व्याकरण आती है उसके लिए ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण टेस्ट होने वाला है। तो हिंदी व्याकरण के टेस्ट सीरीज में तीसरा नंबर का टेस्ट है। साइकोलॉजी की क्लासें कल से रेगुलर मिलेगी और कल से आपके जीके के भी टेस्ट शुरू किए जाएंगे, 2nd ग्रेड के लिए भी और पटवारी भर्ती के लिए भी। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, देखते हैं साथियों एक एक प्रश्नों को विस्तृत व्याख्यात्मक रूप में हल करेंगे। तो साथियों पहला जो क्वेश्चन है ये है कि भाई किस शब्द में ता प्रत्यय नहीं है। देखिएगा विकल्पों को, पात्रता, मानवता, पिता, सफलता। देखिए पात्र प्लस ता पात्रता, मानव प्लस ता मानवता, सफल प्लस ता सफलता, लेकिन पी प्लस ता पिता ये गलत है, इसमें ता प्रत्यय नहीं जुड़ा हुआ है। तीसरा विकल्प आपके पहले क्वेश्चन में सही रहेगा साथियों। नेक्स्ट, इसमें जो दूसरा प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है वो है पुनर्जन्म शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा। पुनः प्लस जन्म, पुनर् प्लस जन्म, पुनः प्लस आजन्म और पुनर् प्लस जन्म। देखिए पुनर्जन्म शब्द में विसर्ग संधि प्रयुक्त हुई है, पहली चीज तो विसर्ग संधि, जब हम विसर्ग संधि के अंतर्गत इसका संधि विच्छेद करते हैं तो इसका जो संधि विच्छेद होगा वो होगा पुनः प्लस जन्म। शब्द क्या बन जाएगा, पुनर्जन्म। यहाँ पर पुनः के बाद में जो विसर्ग लगा हुआ है, विसर्ग का क्या हो जाता है, र हो जाता है साथियों। तो प्रथम विकल्प आपके दूसरे क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट तीसरा क्वेश्चन देखेंगे। आपके प्रश्न संख्या तीन है, निम्न में से किस शब्द का समास विग्रह सही है। समास विग्रह सही होना चाहिए, विकल्प को देखिएगा। वनवास, वन का वास, गृह प्रवेश, गृह में प्रवेश, हवन सामग्री, हवन की सामग्री, सर्वप्रिय, सबके लिए प्रिय। तो देखिएगा यहाँ पर ये जो चार शब्द है समास से संबंधित, इनके समास विग्रह को अगर हम देखें तो सर्वप्रिय सबके लिए प्रिय नहीं, सब में प्रिय होता है, तो ये गलत हो गया। हवन सामग्री हवन की सामग्री नहीं, हवन के लिए सामग्री होती है, ये भी गलत हो गया। गृह प्रवेश, गृह में प्रवेश, ये बिल्कुल शुद्ध है साथियों। तो आपको सही देखना था और सही कौन सा है, विकल्प नंबर दो। वनवास, वन का वास नहीं, वन में वास होता है, तो इसलिए आपके ओनली सेकंड विकल्प ही प्रश्न नंबर तीन में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर चार को देखते हैं। तो चलिए चौथे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपके प्रश्न नंबर चार है, निम्न में से पुल्लिंग शब्दों का चयन कीजिएगा। पुल्लिंग स्त्रीलिंग शब्द हिंदी व्याकरण में अक्सर पूछे जाते हैं अलग अलग प्रतियोगी परीक्षाओं में। तो पुल्लिंग शब्दों की बात करें तो आंख और नाक, नाक अच्छी होती है, आंख अच्छी होती है नहीं, भीड़ अच्छी होती है नहीं, बचपन अच्छा होता है, पहनावा अच्छा होता है, बिल्कुल। तीसरा विकल्प यहाँ पर लग रहा है कि भाई ये पुल्लिंग है। बाकी गंगा, गंगा अच्छी होती है, हिंदी, हिंदी अच्छी होती है, तो ये भी स्त्रीलिंग है, ये भी स्त्रीलिंग है, ये भी स्त्रीलिंग है। ओनली जो तीसरा विकल्प है इस क्वेश्चन में बचपन और पहनावा, ये पुल्लिंग शब्दों के अंतर्गत आते हैं साथियों। तो विकल्प नंबर आपका तीन सही है प्रश्न नंबर चार में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या पाँच पे आते हैं। तो चलिए पांचवें क्वेश्चन को देख लेते हैं। किस शब्द में प्र उपसर्ग लगा हुआ है? प्र उपसर्ग, ठीक है, प्राध्यापक, प्रसिद्धि, प्रवाह और सभी। तो प्र उपसर्ग युक्त शब्दों को आपको देखना था साथियों इस क्वेश्चन में। देखिए विकल्पों को देख लेते हैं। एक शब्द है प्राध्यापक, प्र प्लस अध्यापक से ये बना हुआ है, प्र प्लस अध्यापक, तो इसमें प्र उपसर्ग लगा हुआ है। एक शब्द है प्रसिद्धि, प्र प्लस सिद्धि से ये बना हुआ है, इसमें भी बिल्कुल प्र उपसर्ग लगा हुआ है। एक शब्द है प्रवाह, प्र प्लस वाह, बिल्कुल प्रवाह शब्द बनता है, इसमें भी प्र उपसर्ग है। मतलब यहाँ पर उपयुक्त सभी वाला जो चौथा विकल्प है प्रश्न नंबर पाँच में, यही सही आंसर होगा। नेक्स्ट छठे प्रश्न की ओर बढ़ेंगे तो छठा क्वेश्चन है, जिसके पास कुछ न हो कहलाता है, क्या कहलाता है? अभावग्रस्त कहलाता है, अकिंचन कहलाता है, दीनहीन कहलाता है या महादीन कहलाता है? तो प्रश्न नंबर छः में कौन सा विकल्प आपके सही है? छठे क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा साथियों। देखो, जिसके पास कुछ भी नहीं हो उसको हम अभावग्रस्त, दीनहीन, महादीन नहीं कहते हैं, बल्कि उसके लिए जो वाक्यांश के लिए एकल शब्द बनता है वो होता है अकिंचन। तो दूसरा विकल्प आपके छठे क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर सात की ओर बढ़ते हैं मित्रों। तो साथियों प्रश्न नंबर सात की ओर अगर हम बढ़े तो आपके प्रश्न संख्या सात पूछ रहा है, छत्र छाया में अशुद्धि का कारण है। संधि है, समास है, उपसर्ग है और प्रत्यय है। देखो छत्र छाया की अगर हम देखें कि भाई क्या अशुद्धि है, तो छत्र प्लस छाया छत्री छाया ऐसे बनता है। इसमें संधि होती है साथियों, व्यंजन संधि होती है, मातृ प्लस छाया, पितृ प्लस छाया, मातृ छाया, पितृ छाया, छत्री छाया। तो देखिएगा इसमें संधि की वजह से ये चे का आगम जो हो रहा है ये संधि की वजह से होता है, इसलिए यहाँ चे नहीं लगा है तो फिर इसमें संधि संबंधी अशुद्धि है। विकल्प नंबर आपका एक सातवें क्वेश्चन में बिल्कुल सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर आठ को देखेंगे। तो चलिए आठवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपके आठवां क्वेश्चन है, अभि उपसर्ग किस अर्थ के, किस अर्थ में प्रयुक्त होता है? अभि उपसर्ग का नाम सभी ने सुन रखा होगा, सभी जानते होंगे भी इसके बारे में। तो देखो, अपवाद और विपरीत के अर्थ में, सामने, पास और विशेष के अर्थ में, नीचा, बुरा और हीन के अर्थ में, और पीछे और समान के अर्थ में। तो देखो, ये जो अभि उपसर्ग है इसका जो सही अर्थ है क्या होता है साथियों? अभि का मतलब सामने भी होता है, अभि का मतलब पास भी होता है और अभि का मतलब विशेष भी होता है। मतलब सामने, पास और विशेष के अर्थ में अभि उपसर्ग का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर आपके सेकंड जो विकल्प है प्रश्न नंबर आठ में, ये बिल्कुल सही आंसर है आठवें क्वेश्चन का। नेक्स्ट प्रश्न नंबर नौ को देखेंगे। तो नौवां क्वेश्चन है, गलत विलोम शब्द है सृष्टि का प्रलय, वृद्धि का हास, हिस्व का दीर्घ और हष्ट का पुष्ट। तो देखो, सृष्टि का विलोम प्रलय ही होता है, बिल्कुल सही है। वृद्धि का विलोम हास ही होता है, हिस्व का विलोम दीर्घ ही होता है, लेकिन हष्ट का पुष्ट नहीं होता है। हष्ट पुष्ट, हष्ट पुष्ट तो एक समान शब्द है, विलोम शब्द नहीं है। तो चौथा विकल्प आपके नौवें क्वेश्चन में बिल्कुल सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या दस की ओर बढ़ते हैं मित्रों। तो चलिए दसवें क्वेश्चन की ओर। आपके दसवां क्वेश्चन है, कौन सा शब्द समूह कमल का पर्यायवाची है? अम्ब, उदक और सलील, विशिक, ईशु, आशगु, अवनी, श्रोणी, मोदिनी, नलिन, ताम्रस, शतदल। तो देखो, कमल जो शब्द है इसके पर्यायवाची के अगर हम बात करें कि भाई कौन सा पर्यायवाची, यहाँ पर कमल कौन सा विकल्प में सभी पर्यायवाची कमल के हैं। तो देखो, विकल्प नंबर जो चार है, नलीन, ताम्रस, शतदल, तीनों ही किसके पर्यायवाची है? कमल के पर्याय है साथियों। इसलिए चौथा विकल्प आपके दसवें क्वेश्चन में बिल्कुल सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या ग्यारह को देखेंगे। तो चलिए ग्यारहवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपके ग्यारहवां प्रश्न, निम्न में से सही विलोम युग्म कौन सा है? सही विलोम युग्म की अगर हम बात करें तो पाठ्य का सुपाठ्य, नत का अवनत, शिष्ट का विशिष्ट और संश्लिष्ट का विश्लिष्ट। तो मित्रों देखो, पाठ्य का सुपाठ्य नहीं होता है, नत का उन्नत होता है, अवनत नहीं होता है, शिष्ट का विशिष्ट भी नहीं होता है, लेकिन संश्लिष्ट का विश्लिष्ट होता है। ये बिल्कुल एक शुद्ध विलोम युग्म है। तो इसलिए आपके जो चौथा विकल्प है प्रश्न नंबर ग्यारह में, यही आपका सही आंसर रहेगा। तो चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर बारह की ओर। बारहवां क्वेश्चन है मित्रों आपके, निम्न में से अशुद्ध शब्द कौन सा है? अशुद्ध शब्द आपको देखना है, मैथिली, प्रज्वलित, पैतृक और दुरावस्था। तो देखो, मैथिली जो शब्द है ये एक शुद्ध शब्द है, आपको क्या देखना है? अशुद्ध है। प्रज्वलित, साथियों प्रज्वलित बिल्कुल शुद्ध शब्द है, इसी प्रकार से प्रज्वलित लिखा जाता है। पैतृक, पैतृक भी बिल्कुल शुद्ध शब्द है, पैतृक को भी ऐसे ही लिखा जाता है, लेकिन शब्द है दुरावस्था, तो दुरावस्था नहीं होता है, शब्द क्या होता है? शुद्ध दुरावस्था होता है। क्या होता है? दुरावस्था। मतलब दुरावस्था शब्द क्या है? एक अशुद्ध शब्द है। विकल्प नंबर आपका चार बिल्कुल सही है प्रश्न नंबर बारह में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या तेरह की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए तेरहवें क्वेश्चन को देख लेते हैं, क्या पूछा जा रहा है तेरहवें क्वेश्चन में।
ये देखिएगा, भाववाचक तद्धित प्रत्यय से बने शब्द को दर्शाने वाला विकल्प है पनिहार, धनवान, लालिमा और लकड़हारा। देखिए पहली चीज तो कि भाई तद्धित प्रत्यय होना चाहिए, दूसरी चीज भाववाचक, भाव उसमें कोई हो तो लकड़हारा, लकड़हारा तो लकड़ी प्लस हारा लकड़हारा बनता है, ये भाववाचक नहीं है, ये आंसर नहीं रहेगा। पनिहार भी नहीं है, धनवान भी नहीं है, इसका जो सही आंसर है क्या रहेगा वो लालिमा। मतलब तेरहवें क्वेश्चन में आपके तीसरा विकल्प बिल्कुल सही है। लालिमा शब्द क्या है, भाववाचक तद्धित प्रत्यय का उदाहरण है। तो नेक्स्ट प्रश्न नंबर चौदह की ओर बढ़ते हैं। आपके चौदहवां प्रश्न, किस शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय दोनों का प्रयोग हुआ है? ठीक है, इसी प्रकार से आपके प्रश्न बन रहे हैं वर्तमान में जो एग्जाम पैटर्न है उस तरीके से। भाई एक चीज़ है कि मैंने लगभग पिछले डेढ़ साल से रीट की तैयारी करवाई थी, मेरा पैटर्न 2021 का था। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने जो रीट का पेपर लिया है उसका पैटर्न 2011 का था साथियों। इस प्रकार से इतना अंतर आया है। वो अलग बात है कि भाई उन्होंने पात्र ज़्यादा लोगों को पात्र करने के लिए ऐसा पेपर बनाया कि सभी नब्बे से सौ तो कर ही दे, उस हिसाब से उनका पेपर था। देखो व्यंजित, व्यथित, शमित, ग्रहित, इस प्रकार के तो प्रश्न ही नहीं दिए उन्होंने, क्योंकि ये प्रश्न हर कोई नहीं कर सकता है साथियों। ये पेपर लेवल का अगर पेपर रहता है तो उसमें इसी प्रकार से प्रश्न बनते हैं। अब भाई टाइम आगे बढ़ता जा रहा है तो कंपटीशन और ज़्यादा होना चाहिए ना, कंपटीशन होना चाहिए, क्योंकि प्रतिभा दबती नहीं है, प्रतिभा निकल जाती है कंपटीशन में से। लेकिन इसमें नहीं हुआ ऐसा। इसमें क्या हुआ, प्रतिभा को भी पीछे छोड़ गए कई सारे जो ऐसे लोग जो चार महीने तैयारी की थी, ऐसे लोग। ऐसा कैसे हुआ ये? तो ये कहीं ना कहीं कमियां हैं, अब उसका कुछ नहीं किया जा सकता, ठीक है। वो तो देखो यहाँ उपसर्ग व प्रत्यय दोनों का प्रयोग जिसमें हुआ है, तो साथियों शब्द है व्यंजित, व्यंजित में वी प्लस अंज प्लस इत, बिल्कुल उपसर्ग भी है, प्रत्यय है, वी उपसर्ग है, इत प्रत्यय है। व्यथित की बात करें तो साथियों व्यथित में वी प्लस अथ प्लस इत, तो देखो शब्द यहाँ पर व्यथित में भी लगता है लेकिन व्यथित में उपसर्ग प्रत्यय नहीं है। व्यथा प्लस इत से व्यथित शब्द बना है, ठीक है, व्यथा प्लस इत से, तो हो सकता है इसमें भी, ठीक है, मैं नीचे कमेंट कर दूंगा इसके लिए। बाकी प्रथम विकल्प तो यहाँ बिल्कुल सही है। अगर आपको लगता है कि व्यथित में भी वी प्लस अथ प्लस इत से बना हुआ है, एक बार थोड़ा सा वापस देखना पड़ेगा इस शब्द को, क्योंकि ए, मैं हालांकि कमेंट कर दूंगा नीचे कमेंट बॉक्स में, तो आप उसको जरूर देखिएगा। यहाँ प्रथम विकल्प सही रहेगा वैसे तो, बाकी इसके लिए जरूर कमेंट करें चौदहवें प्रश्न में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर पंद्रह की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से किस शब्द की संधि गलत है? संधि गलत है सत प्लस मार्ग सदमार्ग, सत प्लस गति सदगति, सत प्लस धर्म सदधर्म, सत प्लस शास्त्र सत्शास्त्र। तो देखो आपको ये देखना है कि भाई संधि गलत कहाँ पर हो रही है। तो साथियों सत प्लस शास्त्र व्यंजन संधि का उदाहरण है, सत्शास्त्र ही बनता है, बिल्कुल शुद्ध है। सत प्लस धर्म सदधर्म ही बनता है, बिल्कुल शुद्ध है। सत प्लस गति सदगति ही बनती है, ये भी बिल्कुल शुद्ध है। लेकिन यह एक शब्द है सत प्लस मार्ग का, तो सत प्लस मार्ग से शब्द बनता है सन्मार्ग। क्या बनता है? सन्मार्ग। लेकिन यह क्या बन रहा है? सदमार्ग। सदमार्ग नहीं, सन्मार्ग होना चाहिए। इसलिए आपके पंद्रहवें क्वेश्चन में प्रथम विकल्प सही है क्योंकि इसकी संधि गलत हो रही है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर सोलह की ओर बढ़ेंगे। सोलहवां प्रश्न, स्वर्ण घट का विग्रह क्या होगा? विग्रह बताना है आपको। स्वर्ण में घट, फिर घट में स्वर्ण, स्वर्ण का घट, घट के लिए स्वर्ण। तो देखो स्वर्ण घट, सोने का घड़ा, स्वर्ण मतलब सोना, घट मतलब घड़ा। तो स्वर्ण घट का विग्रह होता है सोने का घड़ा या स्वर्ण का घट। तो विकल्प नंबर आपके तीन प्रश्न संख्या सोलह में बिल्कुल सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या सत्रह की ओर बढ़ेंगे। सत्रहवां प्रश्न है आपके, किस वाक्य में संबंधवाचक सर्वनाम है? मैं अपना काम स्वयं करता हूँ, कोई कुछ भी कहे हमें क्या, जिसे भी देखता हूँ वही व्यस्त है, वह स्वतः संभल संभल गया। तो संबंधवाचक सर्वनाम देखो, वह स्वतः संभल गया नहीं है, कोई कुछ कहे हमें क्या नहीं है, मैं अपना काम स्वयं करता हूँ निजवाचक है। लेकिन यहाँ जो तीसरा विकल्प है, जिसे भी देखता हूँ वही व्यस्त है, ये एक संबंधवाचक सर्वनाम का उदाहरण है। तो थर्ड विकल्प आपके सत्रहवें क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या अट्ठारह पे आते हैं। तो चलिए अठारहवें क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। देखो वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, और ये भी बताकर जाइएगा कि भाई आपको वीडियो कैसा लगा। ठीक है, बाहें खिलना मुहावरे का अर्थ है बाल बिखर जाना, बहुत खुश होना, बगल झांकना और कली खिलना। देखो मुहावरे, लोकोक्तियाँ ये भी अक्सर सभी एग्जाम में पूछी जाती है जहाँ पर हिंदी आपके सब्जेक्ट हो। तो बाहें खिलना मुहावरे का जो अर्थ होता है वो उसका अर्थ है बहुत खुश होना। दूसरा विकल्प आपके अठारहवें क्वेश्चन में सही रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न संख्या उन्नीस की ओर बढ़ेंगे। तो चलिए उन्नीसवां क्वेश्चन देख लेते हैं। आपके प्रश्न संख्या उन्नीस, सहभागिता शब्द का निर्माण किस उपसर्ग और प्रत्यय से हुआ है? सह प्लस इता, सह प्लस ता, सह और ता और सह और ता। तो साथियों देखिएगा, सहभागिता में सह शब्द में उपसर्ग है, भाग यहाँ पर मूल शब्द है और इसमें इता प्रत्यय लगा हुआ है। कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? इता। तो इता प्रत्यय है, सह उपसर्ग है, मतलब यहाँ पर सह और इता प्रथम विकल्प आपके उन्नीसवें क्वेश्चन में सही रहेगा। सहभागिता में सह उपसर्ग है और इता प्रत्यय लगा हुआ है साथियों। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या बीस की ओर। तो चलिए बीसवें प्रश्न को देखते हैं। आपके बीसवां प्रश्न है, निम्न में से किस विकल्प में संधि विच्छेद अशुद्ध है? अशुद्ध संधि विच्छेद देखना है। सम प्लस कार संस्कार, अहन प्लस रूप अहोरूप, दिग प्लस विजय दिग्विजय, सन प्लस शे संशय। तो देखो अगर हम ये चारों ही व्यंजन संधि के अंतर्गत आते हैं, चारों ही शब्द। अब सम प्लस कार से, सम के बाद में क्री धातु आती है तो क के पहले स का आगम हो जाता है, मतलब जो मैं है वो तो अनुस्वार में बदल जाता है और क के पहले स का आगम हो जाता है, ऐसा नियम है। तो शब्द क्या बन जाता है? संस्कार, बिल्कुल शुद्ध है ये। अहन प्लस रूप, बिल्कुल अहोरूप ही बनता है, व्यंजन संधि का ही नियम इसमें भी चलेगा। दिग प्लस विजय, दिग्विजय, बिल्कुल दिग्विजय ही बनता है, ये भी व्यंजन संधि के अंतर्गत आ जाएगा। लेकिन सन प्लस शे संशय नहीं होता है, बल्कि सम प्लस शे से संशय शब्द बनता है, सम प्लस शे से। तो बिल्कुल यहाँ पर जो चौथा विकल्प है ये संशय है, सन प्लस शे नहीं होगा, सम प्लस शे होगा, इसमें संधि विच्छेद अशुद्ध हो रहा है। तो बीसवें क्वेश्चन में आपके चौथा विकल्प बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 21 की ओर। तो देख लेते हैं आपके इक्कीसवां प्रश्न साथियों क्या पूछा जा रहा है। वन मानुष का समास विग्रह क्या होगा? वन का मनुष्य, वन का मनुष्य, वन में रहने वाला मनुष्य, वन में निवास करने वाला मनुष्य और वन रूपी मनुष्य, वन रूपी मानुष सॉरी। तो देखो वन रूपी मानुष तो बिल्कुल ही गलत है। वन का मनुष्य वन मानुष नहीं होता है, बल्कि वन में रहने वाला जो मनुष्य है उसको वन मानुष कहा जाता है। वन से निवास नहीं, वन में होना चाहिए, इससे गलत है यहाँ पर, इसलिए तीसरा भी गलत है, चौथा भी गलत है, पहला भी गलत है। तो राइट आंसर कौन सा है? दूसरा विकल्प, वन में रहने वाला जो मनुष्य है उसको ही वन मानुष कहा जाता है। इक्कीसवें में सेकंड विकल्प बिल्कुल सही रहेगा। नेक्स्ट बाईसवां प्रश्न, बाईसवां प्रश्न है किस विकल्प में उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? अनाहुत, व्यावहारिक, दीपावली और प्रत्यक्ष। तो साथियों शब्द है अनाहुत, अन प्लस आहुत, अन उपसर्ग है, वी प्लस औ प्लस हार प्लस इक उपसर्ग भी है, प्रत्यय भी है, प्रति प्लस अक्ष प्रत्यक्ष उपसर्ग है, लेकिन दीप प्लस अवली दीपावली, दीपावली में कोई उपसर्ग नहीं है साथियों। दीप प्लस अवली ये शब्दों से मिलकर बना हुआ है, इसमें संधि हो रही है, न कि उपसर्ग इसमें लग रहा है। तो कोई भी उपसर्ग नहीं होने के कारण आपके तीसरा विकल्प जो है बाईसवें प्रश्न में सही आंसर है। क्लियर है सभी के ये क्वेश्चन भी। अब हम देखेंगे प्रश्न संख्या 23 को। तो तेईसवां क्वेश्चन आपसे क्या साथियों, चौबीसवां क्वेश्चन है तत्सम तद्भव की दृष्टि से अशुद्ध विकल्प है। अशुद्ध विकल्प देखना है तो देखो क्षेत्र का खेत, वट का बड़, प्रस्तर का पाहन और निम्ब का नीम। देखो निम्ब का नीम ही होता है, क्षेत्र का खेत ही होता है, वट का बड़ ही होता है, लेकिन प्रस्तर का पाहन तत्सम तद्भव ये गलत है, इसलिए थर्ड विकल्प आपके सही है चौबीसवें क्वेश्चन में। देखो पटवारी भर्ती का जो पेपर है वो बिल्कुल पास ही आ चुका है, तो उसके लिए लास्ट के पाँच सात दिन विशेष टेस्ट सीरीज चालू की जाएगी, जिसमें बहुत ही एग्जाम लेवल के पैटर्न के जो प्रश्न हैं उपलब्ध कराने की पूरी कोशिश करूंगा। तो जो भी पटवारी की तैयारी कर रहे हैं उन अंतिम दिनों में, सात आठ दिनों में उन पेपरों को जरूर हल करिएगा साथियों। नेक्स्ट पच्चीसवां क्वेश्चन देखिएगा, सर्वनाम से बना विशेषण है, मेरा, लुटेरा, बाहरी, रंगीन। तो रंगीन में मूल शब्द है रंग, रंग सर्वनाम नहीं है। लुटेरा में मूल शब्द है लूटना, लूटना तो क्रिया है भाई, ये भी नहीं है। बाहरी में बाहर शब्द मूल है, बाहर शब्द सर्वनाम नहीं है। लेकिन साथियों जो मेरा शब्द है ये मेरा शब्द सर्वनाम से विशेषण बना है, ठीक है। देखिए ये जो मेरा शब्द है ये एक सर्वनाम से बना विशेषण है, तो प्रथम विकल्प आपके प्रश्न 25 में सही है। तो चलिए आगे बढ़ेंगे साथियों अगले क्वेश्चन की ओर। अगला छब्बीसवां प्रश्न है, वाच्य से ज्ञात होता है, क्या ज्ञात होता है? क्रिया का उद्देश्य, क्रिया का रूप, क्रिया का रूप डबल बार टाइपिंग है और सभी। तो देखो वाच्य से क्या ज्ञात होता है साथियों, क्रिया का उद्देश्य ज्ञात हमें होता है। प्रथम विकल्प आपके छब्बीसवें क्वेश्चन में बिल्कुल सही है। तो छब्बीस ही क्वेश्चन लेकर आया था, तीस नहीं, चार क्वेश्चन छूट गए हैं टाइपिंग में साथियों। टाइपिंग में क्या मतलब, ध्यान था कि भाई हाँ छब्बीस ही क्वेश्चन लेकर आया हूँ समय के कुछ कारणों की वजह से। बाकी आपको 26 क्वेश्चन में अगर क्वालिटी लगी तो उसके लिए ज़रूर कमेंट करिएगा, ठीक है। मिलता है अगले वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को पूरा देखने के लिए।